अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ macaroni बनाने की recipe indian style, एकदम masale dar चटाखेदार, जो बच्चों के लिए भी झटपट बनने वाली recipe है। बच्चों का फेवरेट macaroni pasta वगैरह आप जो भी बोलो। तो चलिए देखते हैं इसके लिए हमको क्या क्या चाहिए। तो पहले मैं इस तरीके से कोई भी एक बड़ा थोड़ा सा बर्तन रख लेंगे, खुला बर्तन। तो उसमें मैं डाल दूँगी एक जग भर के पानी और ये डाल दूँगी एक चम्मच नमक। तो मैं ये आधे किलो macaroni के हिसाब से दिखा रही थी। तो अगर आप लोग कम बना रहे तो कम पानी डालिए, आधा जग पानी डाल सकते हैं। और अगर ज़्यादा बना रहे तो, तो पानी को डबल भी कर सकते हैं। अगर एक किलो बनाना है तो आप इसमें दो जग पानी डाल सकते हैं। तो मैं आधा किलो बना रही थी, तो आधे किलो के हिसाब से मैं इसमें डालूँगी एक जग भर के पानी। तो बस नमक मिक्स होने के बाद पानी जब अच्छे से गर्म हो जाए तो उस टाइम पे मैं इसमें डाल दूँगी macaroni और इसको अच्छे से पाँच मिनट तक पकने के लिए देंगे। इसका मतलब कोई भी परफेक्ट टाइम नहीं है कि इतने ही टाइम के लिए आपको गलाना है। अगर आप कब pasta छोटा है, कभी कोई साइज़ में बड़ा आ जाता है तो आप वो हिसाब से गला लीजिए। और मैं इसमें डाल दूँगी दो स्पून ऑयल और इसको पकने के लिए दीजिए। और अगर आपका, आपके पास कोई दूसरे शेप्स के हैं तो आप वो भी बना सकते हैं। इसमें बहुत से शेप्स अवेलेबल रहते हैं। तो ये जो एल्बो शेप्स का है तो मैं ये उसमें बना रही थी। और ये मेरे पास है ना थोड़े छोटे साइज़ के, मतलब एकदम बड़े-बड़े नहीं है, वरना इसमें बड़े-बड़े भी आते हैं। तो आप वो हिसाब से इसको गला लीजिए। और बीच-बीच में मैं इसको एक से दो बार इस तरीके से चम्मच से हिलाऊंगी, वरना नहीं तो नीचे ना सब चिपकने लगेगा। तो बस ये जब एटी परसेंट हमारा गल जाएगा तो इसको निकाल लेंगे। ये देखो अभी स्पून से मैं तोड़ूंगी तो मतलब टूटेगा भी और थोड़ा ऐसा भी लगेगा कि ये अभी भी थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का मतलब ऐसा लगेगा कि गला नहीं, तो इस पॉइंट में निकाल देंगे। स्पून से टूट भी जा रहा था लेकिन थोड़ा इसमें ट्वेंटी परसेंट इतना कच्चापन था। तो बस मैं इसको अभी निकाल दूंगी। इसको ज़्यादा एकदम ओवर नहीं गलाएंगे। तो बस इसी तरीके से सारे macaroni को निकाल लेंगे हम लोग। उसके बाद फिर इसका जो है हम मसाला रेडी कर लेंगे। तो मैंने उसी पैन को धो के साफ़ करके उसी में अभी मैं डाल दूँगी एक बोल तेल। तो तेल को अच्छे से गर्म होने के लिए दूँगी। जब तेल हमारा अच्छे तरीके से गर्म हो जाए तो फिर मैं इसमें डालूँगी प्याज। मैं इसमें कोई भी मतलब वेजिटेबल्स वगैरह नहीं डाल रही हूँ। अगर आप चाहें तो इसमें कैप्सिकम या गाजर कुछ भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं नहीं डाल रही क्योंकि बच्चे ना उतना शौक से नहीं खाते, उसको फिर अलग-अलग चुन चुन के खाएंगे इसके लिए। और मैं डाल दूँगी प्याज। तो ये दो मीडियम साइज़ के प्याज है, इसको मैंने इस तरीके से बारीक चॉप कर ली थी। तो बस अभी प्याज को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको भी भून लेंगे।
प्याज का बस जैसे थोड़ा कलर चेंज होने तक भुनेंगे, इसको ज़्यादा नहीं भुनेंगे या रेड या ब्राउन नहीं करेंगे प्याज को, ज़्यादा ब्राउन होने तक भी नहीं पकाएंगे। ये देखिए इस तरीके से जब थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाएगा या प्याज एकदम अच्छे से नरम हो जाएगा तो फिर मैं इसमें डाल दूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट। दो स्पून डालूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट। अगर आप 250 ग्राम macaroni बना रहे हैं तो आप इसमें एक स्पून डाल सकते हैं, वो हिसाब से आप इसमें अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो मैं आधा किलो बना रही थी तो आधे किलो के हिसाब से मैं इसमें डाल रही थी दो चम्मच। तो बस अभी इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी और अभी डाल दूँगी मैं इसमें टमाटर। और ये टमाटर इसमें थोड़ा ज़्यादा लगता है तो मैं इसमें ये पाँच टमाटर है, मतलब एकदम ज़्यादा बड़े वाले नहीं, मीडियम साइज़ के टमाटर है, पाँच टमाटर। इसको भी बारीक मैं इस तरीके से चॉप करके रख ली थी। बस अभी इसको मिक्स करके टमाटर को अच्छे से गलने के लिए दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। आप इसको फास्ट आंच पे भी रख के बना सकते हैं या मीडियम में भी रख के टमाटर को अच्छे से गला सकते हैं मीडियम फ्लेम में। अब ये देखिए इस तरीके से जब टमाटर थोड़ा सा गल जाएगा तो फिर मैं इसमें डाल दूँगी हमारे सूखे मसाले। तो सूखे मसाले में जाएगा हल्दी पाउडर आधा चम्मच, एक चम्मच मैं इसमें डालूँगी लाल मिर्च का पाउडर। अगर आप लोगों के पास कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है तो कलर के लिए आप वो भी डाल सकते हैं। ये मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर, काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच डालूँगी धनिया पाउडर। और फिर मैं इसको साथ में डाल दूँगी ये जो macaroni या पास्ता वगैरह का जो मसाला मिलता रेडीमेड, मैं वो डाल रही हूँ। तो इसमें अगर आपके पास जो भी वो मैगी के कंपनी का भी आता, जो भी आपके पास है या दूसरा भी कोई macaroni pasta या नूडल्स का मसाला, तो आप वो भी इसमें थोड़ा सा डाल सकते हैं। तो बस मसाले को मैं भी भूनूंगी और साथ में डाल दूँगी आधा गिलास पानी। आधा गिलास पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स करके मसाले के साथ इसको भी थोड़ी देर पकने के लिए देंगे। कम से कम दो या तीन मिनट के लिए मसाले को अच्छे से पकने के लिए देंगे। जब मसाला हमारा अच्छे से पक के तेल ऊपर आ जाएगा तब तक पका लेंगे। ये देखो इस तरीके से पानी डालने से क्या होता है कि मसाले ना एकदम अच्छे से पकते और नीचे ना जलने का भी डर नहीं रहता। तो ये देखो इस तरीके से अभी तेल भी कितने अच्छे तरीके से ऊपर आ गया था। तो बस अभी मैं इसमें डाल दूँगी हमारे गलाए हुए macaroni को डाल के। अभी मैं इसमें डाल दूँगी साथ में एक चम्मच नमक। नमक मैं मसाले में जो है ना इसलिए नहीं डाली थी क्योंकि जो मैगी मसाला या macaroni का जो मसाला था उसमें ऑलरेडी नमक रहता, तो इसके लिए मैं मसाले में कोई भी नमक नहीं डाली थी। तो आप अपने अंदाज़ के हिसाब से डाल सकते हैं। अगर आप लोग ऐसा मसाला यूज़ कर रहे हैं जिसमें नमक नहीं है मैगी मसाले में या macaroni के मसाले में, तो आप उसी टाइम पे जब हम हल्दी मिर्ची वगैरह डालते हैं तो उस टाइम पे आप नमक भी डाल सकते हैं।
बस अभी इसको अच्छे से मैं क्या कर दूँगी, अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको स्लो में रखें, कम से कम सात मिनट या आठ मिनट के लिए स्लो में एकदम छोड़ देंगे ताकि एकदम अच्छे से ये हमारा मसाला और macaroni साथ में मिक्स होके पक जाए। देखिए इस तरीके से अच्छे से भाप आ गया था, आपको दिख रहा होगा। तो बस अभी मैं इसमें डाल दूँगी हरा धनिया और हरी मिर्च काट के। अगर आपको हरी मिर्च नहीं डालना है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और बस इसको मिक्स कर देंगे अच्छे से और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। अगर मैं शुरू में अगर हरा धनिया डालती तो इसका फ्लेवर मतलब उतना अच्छा से नहीं आता था, इसके लिए मैं हमेशा इसको लास्ट में डालती हूँ। तो इसका कलर भी एकदम अच्छे से दिखता है धनिया का, और ये थोड़ा कच्चापन भी जो रहता ना तो खाने में भी अच्छा लगता है धनिया। तो इसके लिए मैं इसको एकदम लास्ट में डाल के बस इस तरीके से मिक्स करके गैस का फ्लेम बंद कर दूँगी और निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो आप लोग भी ज़रूर बनाइए, ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मेरी आसान आसान रेसिपी देखने के लिए और अच्छी अच्छी रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पकाइए, खाइए, खिलाइए और खुश रहिए। और जाने से पहले मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। हमारा macaroni भी रेडी है।